नमस्ते दोस्तों, puchhe apna sawal में आप सभी का स्वागत है मेरे यानी कि अंशु कुमार के साथ। दोस्तों, puchhe apna sawal में आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। अगर आपका भी है कोई सवाल तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। आज आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे कृषि विशेषज्ञ डॉक्टर जी सी श्रोतिय जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। तो दोस्तों, अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं अपने पहले Caller से, गुरप्रीत जी से, जो कि पंजाब के पटियाला में रहते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल। हेलो, गुरप्रीत जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी मैम।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार जी।
सर, आपका सवाल आया था, आपने व्हाट्सएप के जरिए अपनी फसल की तस्वीर भेजी है।
हाँ जी हाँ मैम।
सर, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मैम जो तस्वीर भेजी थी ना उसमें आपको स्पष्ट दिख रहा होगा।
जी।
हमारी फसल ना पीली हो रही है, उसके पत्ते गेहूं के, उसको हमारे जहाँ पे तो पीली कुंगी बोलते हैं, वो बहुत जल्दी फैल रही है बीमारी गेहूं में।
जी। जी।
हाँ गुरप्रीत जी, जो ये पीले पत्ते हैं उस पर कुछ पाउडर भी बना होगा, जब आप खेत में जाएंगे चलेंगे तो ये आपके कपड़ों पे लग जाएगा।
हाँ जी। हाँ जी हाँ। हाँ जी हाँ, ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਹਲ ਹਲਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਵੇਂ ਆ ਪਾਊਡਰ ਉਹ।
हाँ जी, हाँ, तो ये पीला रतवा येलो रस्ट बीमारी है और ये बहुत तेज़ी से फैलती है।
ਠੀਕ ਹੈ। हाँ जी हाँ, बहुत ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਫੈਲ
तो इसका इलाज तो तभी चालू कर देना चाहिए जब हमको पत्ते पे एक दो पीले धब्बे दिखाई दें पाउडर के साथ। तो कोई बात नहीं, अभी भी देर नहीं हुई है, क्योंकि आपकी जो बाली है वो दूधिया अवस्था में है।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। हाँ जी। हाँ जी हाँ।
हाँ, तो अभी और थोड़े पत्ते हरे भी हैं, तो अभी आप जल्दी से दवा का छिड़काव करें।
हाँ जी हाँ ਹੈਗੇ।
दवा का नाम है टिल्ट।
टिल्ट जी।
हाँ, टिल्ट आमतौर पे बाज़ार में मिलता है और ये 200 मिलीलीटर 200 लीटर पानी में मिला के एक एकड़ क्षेत्र पे छिड़काव करेंगे।
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
और अगर ये दवा ना मिले तो दूसरी दवा भी है बाज़ार में, फॉलिक्योर नाम उसका है, वो भी यही मात्रा रहेगी।
ਠੀਕ ਹੈ। हाँ
लेकिन देखिए, जब भी नमी बढ़ जाती है वातावरण में, खास करके फरवरी मार्च में, तो ये बीमारी आती है और ये बीमारी वहाँ से चलती है होशियारपुर वगैरह से।
ਕਿਹੜੀ ਜੀ? हाँ जी।
लेकिन जब भी वहाँ पर महकमा, आपका खेती बाड़ी का महकमा ये कहता है कि भाई ये जो पहाड़ी क्षेत्र है उसकी तलेटी में पीला रतुआ दिख गया है, तो अपने को भी बहुत सतर्क रह के देखना चाहिए, नहीं तो ये बहुत तेज़ी से फैलता है।
हाँ। हाँ जी।
तो अब ये ज़्यादा फैले नहीं, उसके लिए आप,
ਠੀਕ ਹੈ। ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ।
हाँ, तो अभी आप इसमें जल्दी से एक स्प्रे करवा दीजिए
ਸਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਟਿਲਟ ਆ, ਦੂਜੀ ਦਵਾ ਦਵਾ ਕਿਹੜੀ ਆ?
फॉलिक्यूर।
ਪੋਲੀਕਿਊਰ।
हाँ जी, ये इसका जो बाजार में नाम है वो है टिल्ट का बाजार में नाम टिल्ट है और इसका जो साइंटिफिक नाम है वो प्रोपिकोनाजोल है।
ਠੀਕ।
तो इस प्रोपिकोनाजोल दवा है। उसी तरह ये जो फॉलिक्लोर है वो उसका ट्यूबिकोनाजोल दवा है। तो ये साइंटिफिक नाम है, इसलिए मैंने आपको नहीं बताया। बाजार में नाम टिल्ट है या फॉलिक्योर है, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से जो कि गोवा के रहने वाले हैं, मेलविन जी। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो हेलो मेलविन जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी, बात कर रहा हूँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ जी, नमस्कार मैडम।
सर आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मैं मेरा एक जगह है, वहाँ पे पूरा वैली जैसा है, पहाड़ी इलाका है, वहाँ पे वैली जैसा है, वैली जैसा।
जी।
तो हम जानना चाहते हैं कि वहाँ पे हम कौन सा झाड़ लगा सकते हैं।
हाँ मेलविन जी, आपने दो चीज़ें पूछी थी और एक चित्र भी भेजा है।
हाँ जी, हाँ, हम जानना चाहते हैं कि वो कौन सा प्लांट है, वो, वो कौन सा ट्री है, वो कोकोनट जैसा दिखता है, लेकिन वो ट्री का नाम क्या है हम जानना चाहते हैं।
अच्छा अच्छा जी, चूँकि आप गोवा से हैं तो मैं उसका कोंकणी नाम बता रहा हूँ आपको।
हाँ जी।
उसका कोंकणी नाम है भीलमाड़
अच्छा, ओके, ठीक है।
और इसका अंग्रेजी नाम है जाइंट फिस्टल पाम, क्योंकि ये जो इसके फूल फल आप देख रहे हैं वो लटके हुए से हैं, नारियल पाम है और दूसरे पाम है, उसी तरह का ये पौधा है, इसलिए ये पाम श्रेणी का पौधा है, ठीक है। और पर ये जब फूल आते हैं इसके और फल आते हैं तो इस अवस्था में आते आते इसको पच्चीस, बीस पच्चीस साल लग जाते हैं, तब तक इसको फूल नहीं आते हैं। फूल आने के दो तीन साल तक ही ये जिंदा रहता है, बाद में ख़त्म हो जाता है। दूसरी बात आपने कही है कि आप हिली एरिया है और पौधे लगाना चाहते हैं और आपको ये डर है कि जो पानी का बहाव हो जाएगा उससे कहीं पौधे बह के न चले जाएं या उखड़ न जाएं।
हाँ जी।
तो उससे पहले कि अगर हम पौधे आपको बताएं, ये ज़रूरी है कि हम जल संरक्षण, पानी को रोकने की तैयारी करें कि कैसे उसको करना है। तो उसके लिए अगर आप पहाड़ी इलाके में लगा रहे हैं, जैसे आपने कहा माउंटेन, हम उसको कहेंगे हिली एरिया, पहाड़ी इलाका। तो जहाँ एकदम चढ़ाई है उस तरह का, तो पानी तेज़ी से बहता है, तो या कभी-कभी गोवा में तो काफ़ी बारिश होती है, तो इसको पानी के बहाव को रोकने के लिए हमें कुछ मेड़बंदी करनी पड़ती है। मिट्टी की मेड़ बनाते हैं, तो मेड़बंदी उस तरह से करें कि जो एक सारी ऊंचाई पर एक समान, जिसको हम समोच्च रेखा कहते हैं या कंटूर कहते हैं, उस पर हमें मेड़ बनानी है कि तो पानी का बहाव रुक जाए और रुक करके वो बहे, तेज़ी से न बढ़े।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
हाँ जी, thank you ma'am.
Sir, अगर बात करें गोवा की तो गोवा में वैसे कौन कौन से फ्रूट्स लगाए जा सकते हैं?
गोवा तो नारियल का ही क्षेत्र है पूरा।
सिर्फ नारियल?
हाँ, और आ, काजू तो के वहाँ जंगल के जंगल ही हैं काजू के, गोवा का काजू तो प्रसिद्ध है ही।
जी। जी।
तो वहाँ का नेटिव तो पपीता भी अच्छा होता है, आम भी गोवा का अच्छा आता है, अल्फेंजो खास करके जो हमारा आम है आ, वो भी गोवा, रत्नागिरी और गोवा के क्षेत्र का ही है।
जी।
तो काफ़ी फल वाले पौधे भी लगाए जा सकते हैं और काफ़ी वनस्पति वहाँ प्राकृतिक तौर पे है, तो उसी वनस्पति को लगाना है हमें जो वहाँ के वातावरण के अनुकूल हो।
जी। सर फिलहाल यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद हम आपसे कुछ और सवालों के जवाब लेना चाहेंगे। लेकिन दोस्तों फिलहाल यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Green TV.
मैडम मुझे ये जो पॉली हाउस होता है ना, इसका प्रशिक्षण चाहिए था अपने जिले देवास मध्य प्रदेश में।
जी, जी
जी जी।
आ, तो प्रशिक्षण के लिए मैं आपसे कहूँगा कि देवास में कृषि विज्ञान केंद्र होगा।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है puchhe apna sawal में, जिसमें आप हमसे खेती बाड़ी और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने अगले Caller से, आसिफ खान जी से, और जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, आसिफ जी बात कर रहे हैं?
जी मैडम बोल रहा हूँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी मैडम नमस्कार।
सर आपका सवाल आया था, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछिए अपना सवाल।
मैडम मुझे ये जो पॉली हाउस होता है ना, इसका प्रशिक्षण चाहिए था अपने जिले देवास मध्य प्रदेश में।
जी, जी।
आसिफ भाई, आ, आपने पहले तो ये पूछा कि प्रशिक्षण चाहिए और आप ये भी जानना चाहते थे कि पॉली हाउस में कौन सी फसलें लग सकती है और कितना बड़ा हो सकता है।
जी। जी जी। जी सर, यहाँ जी जी।
तो प्रशिक्षण के लिए मैं आपसे कहूँगा कि देवास में कृषि विज्ञान केंद्र होगा, वहाँ संपर्क करें, नहीं तो इंदौर में कृषि महाविद्यालय है, है ना, तो वहाँ संपर्क करें, प्रशिक्षण की व्यवस्था वहाँ है।
अच्छा। अच्छा। हाँ।
ठीक है।
अच्छा। जी सर।
जहाँ तक आपका प्रश्न है कि कितना बड़ा हो सकता है, तो ये 100 स्क्वायर मीटर से लगा के 10,000 स्क्वायर मीटर तक हो सकता है। तो आपके जगह और प्रशिक्षण के बाद आप चाहें आपका खर्चा कितना लगा सकते हैं उस पर।
अच्छा।
वैसे मध्य प्रदेश का जो उद्यान विभाग है वो इस पर अनुदान भी देगा, तो वो आप तय कर लें कि कितना बड़ा लगाना चाहते हैं।
जी। अच्छा, तो सर जो बनवा के दे रहे हैं पॉली हाउस वही खरीद रहे हैं तो उन्हें देना उचित रहेगा क्या?
हाँ, आप उनसे भाव वगैरह तय कर लीजिए कौन सी वो फसल लेना चाहते हैं। फिर उनकी ये भी बात रहेगी कि आप ये किस्म बोइए क्योंकि इसी किस्म की मांग ज़्यादा है।
जी।
तो जैसे टमाटर है तो एक चेरी टमाटर है बहुत छोटे आकार का, अगर सिर्फ वही बेचना चाहते हैं तो वही लगाना पड़ेगा।
जी जी। जी। जी।
तो जो किस्म वो लगवाना चाहते हैं आपसे, पहले उनसे बात कर लें कि कौन सी खेती करवाना चाहते हैं और क्या लेंगे, और उसी तरह जाएं, क्योंकि बाजार से तो हमको सीधा संबंध रखना पड़ेगा, चाहे आप मतलब बाजार मतलब खरीदार से, तो खरीदार अगर आपका है आपके पास तो उसकी आवश्यकता के अनुसार अपन खेती करेंगे।
जी। हम्म। हम्म। जी जी। हाँ। अच्छा।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए।
ठीक है, धन्यवाद।
तो दोस्तों इसी के साथ आइए बात करते हैं अपने अगले कॉलर से, अब्दुल जी से, जो कि मुंबई के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो।
हेलो, अब्दुल जी बात कर रहे हैं।
जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
हाँ बोलिए मैम। जी नमस्कार।
सर आपका सवाल आया था व्हाट्सएप के ज़रिए।
जी हाँ।
सर आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे Agriculture एक्सपर्ट हैं, तो आप अपना सवाल पूछिए सर।
जी, मेरा ये सवाल था कि मेरे पास जो लैंड है उसके अंदर मतलब जो आजकल जो मे, मेवा की करके जो वो मैटर चला है जिसमें लोग एकदम नियर बाय, मैंने कुछ दूसरी जगहों पर भी देखा था, तो वो लोग प्लांट लगाते हैं जो जिसमें डेंस फॉरेस्ट बनता है।
जी। जी।
तो मुझे ये पूछना था कि जो इंडियन ट्रीज है जैसे पीपल है, नीम है, तो ये सब प्लांट अपन कितनी मिनिमम कितने डिस्टेंस पे प्लांट लगा सकते हैं?
अब्दुल भाई, आपने जो मूल बात कही मुद्दे की, वो ये की कि मायावी की पद्धति से आप लगाना चाहते हैं, और आप ये भी जान रहे हैं कि इस पद्धति में बड़ी सघन यानी पास पास लगाया जाता है और एक तरह से आदमी घुस भी ना जाए इतना घना पेड़ होता है।
जी। जी हाँ।
जापानी पद्धति ये है, और ये पद्धति उन्होंने इसलिए लगाई कि हरा भरा वातावरण रहे और जो प्रदूषण हवा में हो रहा है वो ना हो। लेकिन अगर आप इसका कोई आर्थिक लाभ लेना चाहते हैं तो वो अलग हो जाएगा, और ये पद्धति घना जंगल लगाने की है।
जी।
ठीक है, इसमें एक स्क्वायर मीटर क्षेत्र में भी आप तीन चार प्लांट लगा सकते हैं, इतना घना ये होता है।
धन्यवाद आपका।
जी सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए और सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों इसी के साथ हमारे अगले कॉलर है तरुण जी, जो कि हरिद्वार के रहने वाले हैं और ये पहले भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं और अपना सवाल पूछ चुके हैं। तो आज आइए बात करते हैं इनसे और देते हैं इनके सवालों के जवाब।
हेलो।
हेलो, तरुण जी बात कर रहे हैं?
हाँ जी।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
नमस्कार मैम।
सर आपका सवाल आया था।
हाँ, मेरा सवाल ये था कि जो अपना अदरक से सौंठ कैसे बनाई जाती है?
जी
तरुण जी, आपने दो तरह से पूछा था, एक तो आलू और अदरक के कोल्ड स्टोरेज की बात भी आपने साथ साथ पूछ ली थी।
हाँ हाँ, वो तापमान कितना रहता है, अलग अलग है या तापमान एक ही रहता है?
हाँ, इनका अलग अलग तापमान रहेगा। आलू का जो कोल्ड स्टोरेज है उसमें तापमान रहता है तीन चार डिग्री सेल्सियस, है ना। लेकिन तापमान के साथ रिलेटिव ह्यूमिडिटी, नम्रता, ये जो नमी है, आर्द्रता, वो भी एक महत्वपूर्ण बात है।
हाँ हाँ।
तो तापमान और सापेक्षिक आर्द्रता, जिसको हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहते हैं, ये तीन चार अगर टेम्परेचर है तो नमी उसकी रहनी चाहिए पिचासी प्रतिशत के करीब। और अगर इस तरह से हम वहाँ आलू रखेंगे तो हमारा आलू लगभग तीस से पैंतीस सप्ताह तक सुरक्षित रहेगा। लेकिन अदरक में इतनी ठंडाई की ज़रूरत नहीं है। अदरक आप चौदह से बारह से चौदह डिग्री सेल्सियस तक रख सकते हैं और इसी आर्द्रता पे रखेंगे तो हम अदरक भी साठ से नब्बे दिन तक इसको सुरक्षित रख सकते हैं कोल्ड स्टोरेज में। तो दोनों के जो हमको तापमान की आवश्यकता है वो अलग-अलग है। और अगर हाँ, साठ से नब्बे दिन तक अदरक वहाँ रह सकता है।
साठ से नब्बे दिन तक?
तो और जहाँ तक इसके सौंठ बनाने का सवाल है, वो प्रक्रिया दूसरी हो जाएगी। सबसे पहले हमें इनका मिट्टी अदरक की निकालनी पड़ती है, इसको एक बार आ, धोना पड़ता है गर्म पानी से भी, और फिर उसको सुखाया जाता है, ड्राई किया जाता है। तो ड्राई करने के, सुखाने के कई विधियां हैं, सन ड्राइंग से लगा कर के आर्टिफिशियल ड्राइंग तक। तो उस तरह से ये अदरक ही सौंठ है, सूखा सौंठ है, सूखने पे सौंठ हो जाता है।
हाँ हाँ।
तो साफ करके और सुखाना हमें कैसे है इस बात पे निर्भर करता है। सुखाने की कई टेक्नोलॉजी हैं, सन ड्राइंग से लगा करके, मतलब धूप में सुखाने से, और दूसरे सुखाने की पद्धति है, तो वो निभा करनी पड़ेगी।
मतलब
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद जी।
तो दोस्तों इसी के साथ यहाँ वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Green TV.
एलोवेरा की खेती आ, को करने का क्या प्रोसेस है, उसका बीज कहाँ से मिलेगा?
सिंह जी, पहले तो ये बताएं कि ये खेती कहाँ करना चाहते हैं।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है puchhe apna sawal में, जिसमें आप हमसे kheti bari और पशुपालन से जुड़े हुए सवाल पूछते हैं और हमारे एक्सपर्ट देते हैं आपके हर सवालों के जवाब। तो दोस्तों आइए बात करते हैं अपने अगले Caller से, मलकित सिंह जी से, जो कि हरियाणा के रहने वाले हैं। तो आइए जानते हैं क्या है इनका सवाल।
हेलो मलकित जी बात कर रहे हैं?
हेलो, हाँ जी,
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
ओके, Green TV से। हाँ जी मैम।
जी सर, आपका सवाल आया था।
हाँ जी मैम जी,
जी सर, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, पूछे अपना सवाल।
एलोवेरा की खेती आ, को करने का क्या प्रोसेस है, उसका बीज कहाँ से मिलेगा, कौन कौन से बीज हैं जो कि ज़्यादा अच्छे हैं और इसका खर्चा कैसे क्या होता है और कैसे ये होती है, इसका टोटली मुझे पूरी जो है वो जानकारी चाहिए।
जी।
अच्छा मलकत सिंह जी, सबसे पहले तो ये जाने कि इसकी खेती बीज से नहीं होती है, इसकी खेती जड़ों के कंद से, सकर से, राइजोम से, गांठें जो जड़ों में होती है उसको करते हैं। जैसे आलू आप करते हैं ना, हाँ उसी तरह करेंगे।
हाँ जी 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 जी।
मलकत सिंह जी, पहले तो ये बताएं कि ये खेती कहाँ करना चाहते हैं, क्योंकि आप तो चंडीगढ़ के पास पंचकुला में रह रहे हैं।
हाँ जी जी, मैं पंचकूला में रह रहा हूँ। पंचकूला के पास में पिंजौर है मेरा जगह।
अच्छा
हाँ, पिंजौर के मैं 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 ये करना चाहता हूँ पिंजौर।
अच्छा, हाँ जी, आप कर सकते हैं।
अच्छा,
किस्म लिख लीजिए आप अब आई सी
आई सी
एक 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 टू सेवन वन। दूसरी जो आपके यहाँ सिफारिश की गई वैरायटी है वो है I C triple one
okay, I triple one
two six eight. ये दोनों वैरायटियाँ आपके यहाँ के लिए सिफारिश की गई हैं। और अपने यहाँ के हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय का केंद्र आपके आसपास होगा, वहाँ से पूछें कि इसके वो बीज की व्यवस्था कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं।
okay okay
तो लगभग एक एकड़ में आपको सोलह हज़ार से बीस हज़ार गांठों की ज़रूरत होगी।
okay okay okay.
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारे अगले Caller है ओम प्रकाश जी, जो कि राजस्थान के रहने वाले हैं। इन्होंने व्हाट्सएप के जरिए हमें अपनी फसल की तस्वीर भेजी है। तो आइए देते हैं इनके सवालों के जवाब। हेलो, ओम प्रकाश जी बात कर रहे हैं?
जी मैडम, ओम प्रकाश बोल रहा हूँ।
नमस्कार सर, मैं अंशु बात कर रही हूँ Green TV से।
जी नमस्कार मैडम।
सर, आपने अपने फसल की तस्वीर भेजी थी, आपको कुछ आप कुछ जानना चाहते हैं हमसे?
जी मैं वो चने की फसल में सुंडी जो लत होती है हरे कलर की, जी वो लत बहुत है, मतलब वो जो चने की जो लगी हुई ना फलियां उसके अंदर छेद कर रही है।
जी जी
हाँ ओम प्रकाश जी, पहले तो ये बताइए कि जो आपकी फलियां हैं वो अभी भी हरी है ना?
जी अभी हरी है, बिल्कुल हरी है, अभी फूल भी आ रहे हैं और हरी भी है।
अच्छा, तो सुंडी पत्तों को भी खा रही होगी और दाने में, फलियों में भी जा रही होगी।
अब दाने में प्रवेश कर रही, पहले पत्ते खा रही थी, छोटी थी, तीन सपरे पहले मैंने सर कर दिया।
अच्छा, एंडोसल्फान तो अब बंद हो गया, ऐसे नहीं करना चाहिए आप।
अच्छा सर, पहले हमारे तो यहाँ तो चलता है अभी वो।
अच्छा, कोई बात नहीं, अगर कर दिया है तो।
आप ये देखें कि कितनी सुंडी है। अगर एक मीटर की कतार में आपको एक सुंडी लगभग दिखे तो आपको ज़रूर ये दवा छिड़कनी चाहिए। क्विनालफास, हाँ, पच्चीस सीसी, ये चार चार सौ मिलीलीटर दवा लें और 100 लीटर पानी में, सौ डेढ़ सौ लीटर पानी में लेकर के एक एकड़ क्षेत्र पे छिड़कें।
कुणाल साहब
अगर ये दूसरी दवा भी ले का नाम भी मैं बता रहा हूँ, वो मिले तो वो ले लें। फिर साइपरमेथ्रिन, ये 25 सीसी ताकत की दवा है, ये भी 50 मिलीलीटर लें और 100 लीटर पानी में मिलाएं और इसका छिड़काव करें।
सर जी। जी।
तो ये ठीक अवस्था है, क्योंकि आपके चना अभी हरा है और ये बढ़े नहीं, क्योंकि जब तक ये सुंडी
जी।
प्यूपा बन जाती है और बाद में इसमें से तिल्ली निकलती है तो वो उससे पहले पहले ये तीस चालीस दिन तक रहती है।
जी जी।
हाँ, तो उससे पहले अपने को इसको ख़त्म करना है।
जी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए, सवाल पूछने के लिए।
ठीक है, धन्यवाद मैडम।
सर, आपने जो दवाई बताया, क्या उसके छिड़काव से जो है वो फसल के उत्पादन में भी फ़र्क पड़ सकता है?
देखिए, अगर जो दवा की जितनी मात्रा बताई है और जिस जो जितना पानी बताया है उस हिसाब से रखते हैं तो कोई नुकसान वाली बात नहीं है।
जी। जी। जी।
लेकिन ये दवाएं जो कीड़े मारने के लिए ख़ास कर हैं, ये एक तरह से जहर हैं, तो हम ये चाहते हैं कि कम जहरीला जो है
जी। मतलब लिमिट में डालें जिससे कि नुकसान ना हो।
लिमिट में भी डालें और जो उस पर लाल आ,
जी। सर, इसके बारे में भी पूछना चाह रही थी कि जो आपने चार मार्क बताए, ये इन मार्क के बारे में बताइए कि कौन-कौन से मार्क।
हाँ, तो ये लाल सबसे जहरा है, ये ख़तरनाक है।
जी। जी।
येलो वाला कम है, तो ये जो हरे वाले हैं और उससे नीचे वो पीला भी चल सकता है, लेकिन लाल तो हमें, क्योंकि ये सब मानव का के लिए खाने के लिए या पशु के खाने के लिए जाएंगे, तो ये अगर इनमें कुछ रह गया तो फिर हमारे स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाएंगे।
वो ठीक है। जी। जी।
इसीलिए ये भी कहते हैं कि जो सेफ हैं और जो जब हमने डाला, जैसे हमने डाला तो किसी का असर पंद्रह दिन तक रहेगा, किसी का असर सात दिन में ख़त्म हो जाएगा।
जी।
तो हमें ऐसे डालना है जिनका असर कम हो, जैसे मेलाथियन वगैरह हैं, तो ऊपर ऊपर से जो है वो अलग हैं और जो अंदर चले गए हैं उनके लिए हम अलग दवा डालते हैं, जो जिसको हम सिस्टेमिक कहते हैं, तो वो इन सब का बिल्कुल असर है।
जी। जी। जी।
और कटाई से कितना पहले होना चाहिए, ताकि अगर ख़ास करके सब्जियों में और फलों में अगर आप फल तोड़ रहे हैं और कटाई कर रहे हैं और वो एकदम मानव खाने में चला जाएगा तो जहर जाएगा, तो ये भी ध्यान रखना है कि हम कटाई से कितने दिन पहले तक ही उसका छिड़काव कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो ये सब बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है
यानी कि जिसमें जो लाल मार्क लगा हो वो ना यूज़ करें।
ना, तो अच्छी बात है।
जी सर, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है हमारे सभी कॉलर्स को। आप हमारे स्टूडियो में आए और ये तमाम जानकारी आपने हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं खेती बाड़ी या पशुपालन से जुड़े हुए कोई भी सवाल, तो तुरंत फ़ोन उठाइए और अपना सवाल पूछिए। फ़ोन के अलावा फेसबुक, व्हाट्सएप और ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और पूछ सकते हैं अपना सवाल। फिलहाल आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त और देखते रहिए Green TV. नमस्ते।